पाई गुर्दाजी कहते हैं, मार्या सिक्का जगत वेच नानक निर्मल पंथ चलाया पंथ, जब हम पंथ की बात करते हैं, पंथ का क्या मतलब है आपके लिए जरूरी निया है कि आपको सही चीज़ी बतानी है, आपके मन में क्या आता है जब हम पंथ की बात करते हैं सब को सहारा दो वेरी गुड और पंथ गवाई गुर्णान देव जी अना अकाल पुरक जो खुद आये उन्होंने एक पंथ चलाया जरूरी बात है बड़ी अना पंथ चलाया वो पंथ क्या है वेरी गुड और वेरी गुड आपके जो जवाब हैं वो कही ना कहीं पंथ की डेफिनेशन को पंथ को ही पंथ को के बारे में ही बताते हैं ठीक है अब जो पंथ है एक तरह से अगर मैं असान भाशा में आपको बताओं कि एक सिस्टम बनाया ऐसिस्टम क्या होता है जब एक बच्चा होता है एक स्कूल में जाता है वह एक पर्टिकुलर एक ताइम परी जाता है मानो सोबppe 8 बजे स्कूल शुरू होता है ऐं क्या आप आप अपने बच्चे को साधे 8 बजे स्कूल बंत हो जाएगा तो आपने बच्चे को कितने बज़े भेज ओगे कि वह साथ वज़े त्यार चरफ देंगे बढ़िया और पहुने 8 वज़े भेज देंगे गेट अंदर वेरी गुड अब देखो तो स्कूल का एक नियम होता ना अब आठ बज़े का नियम है तो आठ बज़े से पहले आप कोशिश करते हो कि मेरा बच्चा पहुंच जाए क्यों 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 कि आठ बज़े के बाद गेट बंद हो जाएगा फिर नियम की बात आ गई अगर वो समय पर नहीं जाएंगे तो अंदर नहीं जा पाएंगे और पढ़ नहीं पाएंगे ठीक है और पढ़ाई ज़रूरी है है ना अब एक और सवाल में आप से बूछा हूँ मान लोग की जो कक्षाएं लगती यहां टिशान लगती है टीक है क्या आपका बचाएठ चार नगा कर अधार वापेश आ सकता तरहां जो पंथ है वो एक सिस्टम बनाया है गुरू महराज ने जिस सिस्टम पे हम अगर चलें तो हम अकाल पुरग तक पौन सकते हैं गुरू महराज कहते हैं कि धर्म से पहले पंथ का होना बहुत जरूरी है धर्मी अगर बनना है तो पंथ के अंदर आना पड़ेगा और पंथ क्या है एक सिस्टम उस सिस्टम में हजारों चीजी आ जाती है जो गुरू महराज ने हमें कहीं है जिसकी शिरुवात होती है सुबह के अमरित विले से आप मेंसे कौन हैं जो अमरित विला समभालते हैं कोई बात नहीं अगर लेट भी हम उठते हैं तो इस हो के कभी हम नियम तोड़ते हैं आप आपको ये समय में लगी कि वो नियम है अमरित विला नियम है क्योंकि गुरु माराज का हुकम है ठीक है इसी तरह से गुरु माराज की जो साथ बाणियों का हुकम है वो भी एक नियम है कोई बात नी जो कम करते हैं वो कोशिश करें ये जो आप कोशिश करोगे उसका फल किसको मिलेगा आप ही को मिलेगा आप उस अगाल परो के और करीब जाते जाओगे बलहारी गुर अपने दियोहारी सदवार जिन मानस्ते देवते किये करत ना लागीवार